सल्मान खाने हाल ही में इंटर्यू में कंफर्म किया है कि उनकी अगली फिल्म होगी धाबूल या वही फिल्म है जिसको लेकर करोन जोहर के साथ लंबए समय से बातचित चल रही थी इसी साल से पिच्चर की सुटिंग सुरू हो गई है अगर किस्मत रही तो 2024 में हम यह फिल् फिल्म है इसलिए फिल्म बनने में ही समय लेगी इस फिल्म की सुटिंग फॉर्वरी दो जाच चोबीस में सुरू होकर अगस्ट में खतम होगी सल्मान को इस फिल्म में पतला देखना है यह सारे रिक बदला उतने के लिए उन्हें भी टाइम चाहिए फिलाल धर्म पूट किया जाए इस फिल्म के लिए कई सेट बनाने पड़ेंगे जिसमें बहुत खर्चा होने वाला है इसके अलावे एक एक्टर्स की कोस्ट्यूम और यूनिफॉम बनाने पर भी काम चल रहा है मेकर्स नहीं चाहते हैं कि जल्टबाजी के चक्कर में उन्हें फिल्म की क्वालेटी के साथ समझोता करना पड़े साथी करन जोहर ने यह नहीं चाहते हैं कि इंडियन आर्मी पर बेस्ट फिल्म में किसी प्रकार की कमी या चुकर है 1921 में हुई भारती सेना द्वारा किये गई ओप्रेशन केक्षपर पिकवल की रिपोर्ट में बताये गया है कि इस फिल्म के टेंटवीट टोर पर धाबॉल बनाये चाह रहा है हाला कि मेकर्स कुछ और नाम भी विचार रहा है जो उन्हें फिल्म की कहानी के लिए सबसे ज़्यादे सुट बेल लगेगा है उसी के साथ वो आगे बढ़ेंगे धबुल की कास्टिंग अब तक फाइनल नहीं हुई सालमान के ऑपोजिट किस हिरोईन को कास्ट किया चाहेगा उसके लिए कुछ नामों पर चल चल रहे है इस फिल्म को विचन वर्टन डायरेक्ट करेंगे उन्हें करण जोहर के प्रोडक्शन में बनी सेरसा अपने हिंदी सिनेमा में डब्यू किया था अब वो अपनी दूसरी हिंदी फिल्म पी करण की कंपनी के लिए ही बना रहा है धबुल की शुटिंग अगस्ट दोज़ेश चोबिस में खत्म होगी मेकर से इसे इत पर समझ नहीं आ रही है अगर सलमान फरवरी से अगस्ट तक दो बूल शुट करेंगे तो टाइगर वर्शिस परठान कब सुट होगी पहले आदित ये तोपड़ा टाइगर वर्शिस परठान को मार्च दो जाट चूबिस में लोंच करने के लिए सोच रहे थे मगर सिंग काम